जी हाँ दोस्तों, अब आप Play Store से कोई भी application जैसे कि शेयर इट या कोई ऐसा ऐसा application जिससे आप Apps एंड Games को एक मोबाइल से दूसरे मोबाइल में भेजने के लिए application इस्तेमाल करते थे, लेकिन अब आपको ऐसा नहीं करना है। आप जब Play Store में एक ऐसा अपडेट आया है जिसमें आप बिना इंटरनेट के, जी हाँ मेरा इंटरनेट डेटा देख लीजिए ऑफ है, आप देख सकते हो, बिना इंटरनेट के भी आप देखो Apps एंड Games को एक मोबाइल से दूसरे मोबाइल में भेज सकते हैं। आपको करना क्या है, देखिए आपको Play Store को ओपन करना है, ठीक है। इस तरह से इंटरफेस खुल जाएगा। अगर इस तरह से इंटरफेस ना खुले तो आप मोबाइल इंटरनेट डेटा ऑन कर सकते हो थोड़ी देर के लिए। वैसे देखो इंटरफेस खुल जाएगा, ये नया अपडेट है Play Store का, ठीक है। आप देख सकते हो बिना इंटरनेट के इस तरह से खुल गया है। आपको अब करना क्या है, यहाँ पर लेफ्ट साइड में थ्री डॉट का आइकन आ रहा है, ठीक है। आपको इस थ्री डॉट पर क्लिक करना है। जैसे आप थ्री डॉट के आइकन पर क्लिक करते हो, यहाँ पर आपको My Apps and Games इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको शेयर का ऑप्शन दिखाई देगा, आपको इस शेयर पर क्लिक करना है। अब आपको देखना है कि आपको जो है एप्लीकेशंस या Games को send करना है या Receive करना है। तो हम जैसे send करके आपको दिखा रहे हैं, ठीक है। और ये साइड में आप देख सकते हो, राइट साइड में ये मोबाइल आपको दिखा रहा है हम, इसमें हम भेज देंगे, ठीक है। चलिए हम जैसे यहाँ पर देखो send के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो कुछ ऐसा इंटरफेस आपको देख। अब आप जिस भी application को भेजना चाहते हैं उस पर आप क्लिक करके सेलेक्ट कर लें। तो अब दोस्तों ये send करने के लिए बिल्कुल रेडी है। अब आपको करने क्या है, जो जिस भी मोबाइल में आप भेजना चाहते हैं, ठीक है, अपने दूसरे मोबाइल में यानी application को भेजना चाहते हैं, तो वहाँ पर आपको Google Play Store को ओपन करना है सेम इसी तरह से। और मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ कि यहाँ पर देखिए इंटरनेट इसका भी ऑफ है, आप देख सकते हो। अगर इस तरह से आपका पेज नहीं खुलता है तो शायद आप इंटरनेट ऑन कर सकते हो बाय द वे, ठीक है। वैसे तो इंटरनेट हमारा ऑफ है, ठीक है। चलिए इंटरनेट से इसका कोई मतलब नहीं है, ये ब्लूटूथ एंड वाईफाई से वर्क करता है। चलिए अब आपको यहाँ पर लेफ्ट साइड में थ्री डॉट पर क्लिक करके यहाँ पर My Apps and Games में जाना है, जिससे मैंने आपको पहले बताया था। एंड यहाँ पर आपको देखिए शेयर के बटन पर क्लिक करना है एंड यहाँ से आपको देखिए Receive पर क्लिक करना है। जी हाँ, हम दूसरे मोबाइल से भेज रहे थे लेकिन यहाँ पर हमें Receive करना है यानी प्राप्त करना है। तो चलिए यहाँ पर हम Receive पर क्लिक कर देते हैं। अब देखिए कुछ इस तरह से लिखा आएगा वेटिंग फॉर सेंडर, यानी जो भेज रहा है उसे मतलब ये तैयार है लेने के लिए। चलिए हम जो लेफ्ट साइड में मोबाइल है ना, लेफ्ट साइड में बाएं मोबाइल में, आप वहाँ से देख सकते हो। यहाँ से हम send पर यहाँ से क्लिक कर देंगे और ये यहाँ से देखिए कुछ ऐसा इंटरफेस हमें देखने को मिलेगा। तो चलिए यहाँ से भेज देते हैं। और यहाँ पर ये ब्लूटूथ एंड वाईफाई के ज़रिए फैच कर रहा है एंड यहाँ पर नाम भी आ गया है, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हो प्रदीप कुमार, इस मोबाइल में नाम है वो। तो इस पर क्लिक कर देते हैं और यहाँ से कोड जनरेट होगा। जी हाँ, ये देखिए कोड जनरेट हुआ है, इस पर क्लिक कर देते हैं हम। यहाँ पर पेयरिंग कोड, अब यहाँ पर जो Receive मोबाइल है ना, Receive जब देख सकते हो राइट साइड में Receive, इस पर आएगा एक कोड आएगा। देखो यहाँ पर आपको Receive पर क्लिक करना है एंड इसे एक्सेप्ट कर लेना है। चलिए यहाँ पर हम जिस Receive पर जैसे क्लिक करेंगे सी इंस्टॉलिंग के लिए रेडी हो जाएगा। और देख सकते हो ये यहाँ पर सेंडिंग कर रहा है, देख सकते हो यहाँ पर से देखिए एम बीज में जा रहा है वन टू थ्री फोर फाइव, इस तरह से देखिए परसेंटेज इस तरह से हंड्रेड परसेंट यहाँ से और पूरा इंस्टॉल हो जाएगा, आप देख सकते हो।
ये जो सिस्टम है ना, इसी तरह ये Play Store का जो सेंडिंग वाला, ये ब्लूटूथ एंड वाईफाई के ज़रिए वर्क करता है। और आप जानते हो ब्लूटूथ एंड वाईफाई जो एक साथ काम करते हैं ना, तो बहुत फास्ट वर्क करते हैं। इस तरह से आप यहाँ पर इंस्टॉल पर क्लिक करके इस application इस तरह से यहाँ इंस्टॉल कर सकते हो। अब आप देख सकते हो सक्सेसफुल यहाँ से ये इंस्टॉल हो गया है। मैं आपको बताना चाहता हूँ, देखो ये जैसे मैं आपको बताया था एप्लीकेशंस या game को आप भेजने के बाद या Receive करने के बाद जो है अपना जो है ब्लूटूथ एंड जो वाईफाई ना उसे बंद कर लेना, क्योंकि देखो खाम खाम में आपकी बैटरी फिर खर्च होती है, इसीलिए आप उसके बाद इस्तेमाल करने के बाद अपना ब्लूटूथ एंड वाईफाई जो है दोनों को बंद कर लेना, जहाँ से आप भेज रहे हो वो और जो है आपसे send या Receive दोनों कर रहे हो वहाँ से कर लेना बंद उसके बाद, ठीक है, क्योंकि इस्तेमाल करने के बाद इन्हें बंद कर देना चाहिए, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर जो नोटिफिकेशन है इसको बंद करने के लिए आप इस पर क्लिक करके बंद कर सकते हो। ऑल Apps इंस्टॉल्ड लिखा हुआ आ रहा है ऊपर वाला, इस पर क्लिक करके आप इसे हटा सकते हो, ठीक है। यहाँ पर लिखा जाएगा अंडरस्टूड, हाँ चलिए अंडरस्टूड हम समझ गए, चलो यहाँ से इस तरह से हट जाएगा। बाय the way ये हमारा स्क्रीन रिकॉर्डर है और देख सकते हो इस तरह से आपने आपको बताया था। बाय the way आपके Google Play Store में जो है, जैसे मैंने आपको बताया था, यहाँ पर थ्री डॉट के आइकन पर क्लिक करके यहाँ पर My apps and games में आपको Share का ऑप्शन मिल जाता है, जिससे आप यहाँ पर किसी भी app या games को आप यहाँ पर send या फिर Receive कर सकते हो, ठीक है। अगर आपके मोबाइल में ये जो ऑप्शन नहीं आ रहा है, ये send या तरह Share करने वाला कि Share करके send या Receive कर पाएँ, अगर ये ऑप्शन आपके मोबाइल में नहीं आ रहा है तो आपको करना क्या है, ध्यान से सुनिए। आपको करना क्या है, देखिए दोस्तों मैं आपको बैक करके थोड़ा दिखा देता हूँ। यहाँ पर आपको देखिए थ्री डॉट के आइकन पर क्लिक करना है, लेफ्ट साइड में थ्री डॉट के आइकन पर आपको क्लिक करना है एंड यहाँ पर आपको सेटिंग्स पर क्लिक करना है। जैसे आप सेटिंग्स पर क्लिक करते हो तो सबसे आपको नीचे की तरफ आना है एंड यहाँ पर देखिए Play Store वर्जन, ये सर्विस Play Store के लेटेस्ट वर्जन पर अवेलेबल है, इसलिए आपको यहाँ पर देखिए एक ऑप्शन आएगा Play Store वर्जन, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ से आप चेक कर सकते हो आपका Google Play Store जो अपडेटेड है या फिर नहीं, ठीक है। यहाँ पर अपडेटेड है लिखा हुआ रहा है, यहाँ पर आपको अंडरस्टूड यहाँ पर क्लिक कर देना है कि हाँ हम समझ गए, ठीक है। आप देख सकते हो Google Play Store is up to date, यानी आपका जो Google Play Store है ना वो मतलब लेटेस्ट वर्जन का ही है। आप यहाँ से Google Play Store वर्जन पर क्लिक करके अपना Play Store वगैरह आप अपडेट कर लेना, ठीक है। और आपके मोबाइल में जो है Share का ऑप्शन ज़रूर आ जाएगा। फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक एंड Share ज़रूर करना और हाँ हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। आपके स्क्रीन पर दो वीडियो और शो हो रही हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल हैं, इन वीडियोस को भी ज़रूर देखना। Thank you for watching.